आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही ये तस्वीर इन दिनों खूब सुर्खियों में है। आई आपको बताते हैं कि कौन है तनु चंदेल तो हम आपको बता दें कि तनु का असली नाम निवेदिता चंदेल है। 37 साल की तनु उर्फ निवेदिता चंदेल इन दौर की रहने वाली हैं। और आई आई टी से पास आउट हैं। तनु कई सालों से बॉलिवोड में स्ट्रगल कर रही हैं। मेडिय रिपोर्ट्स की माने तो बॉलिवोड में आने से पहले तनु चंदेल मिस उत्तर प्रदेश का टाइटल जीत चुकी है। इसके बाद साल 2016 में तनु ने एक रोमेंटिक कॉमेडी फिल्म लव के फंडे में काम किया। इस फिल्म में इन दिनों बिग बॉस में नजर आ रहे शालीन भनोट भी उनके साथ लीड रोल में थे। लेकिन इस फिल्म के बाद भी तनु को कोई नहीं जानता। अचानक राखी की वज़े से तनु का नाम मीडिया की सुर्खियों में है। हर तरफ उनकी और आदिल की तस्वीरें चाई हुई है। आपको बता दें कि राखी सावंत ने अपने पती आदिल दुरानी पर एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर्ट चराने का आरूप लगाया है। उनका कहना है कि तनु आदिल की गर्फरेंड है जब वो बिग बॉस मराटी में थी तो उनका ये अफेर शुरूर हुआ था। जब वो बिग बॉस से बाहर आई तो उन्होंने अपने पती को काफी समझाया कि अपनी गर्फरेंड को छोड़ दो लेकिन उन्होंने उनकी बात नहीं मानी। इसके बाद राकी ने अपने पती पर मारपीट और गहने चोरी करने का आरोप लगा कर पुलिस में केस दर्श कराया। और इस दोरान उन्होंने तनु का नाम लिया। राकी सावंद ने जैसे ही तनु का नाम लिया तो वो तुरंत सर्च होने लगी। इसके बार धेर सारी आदिल और तनु की तस्वीरे भी वारल होने लगी। इन तस्वीरों में आदिल और तनु की नजदी कियां देखी जा सकती हैं। वहीं राखी सावंद ने ये भी कहा कि तनू ने उन्हें फोन किया था। इसके अलावा राखी ने कई बार आदिल की बॉड़ी पर लव बाइट्स भी देखे हैं। राखी का कहना है कि आदिल उन्हें धमकी देते हैं कि वो उन्हें छोड़ कर अपनी गर्फरिन के साथ रहने चले जाएंगे। खेर तनू ने अब तक इस मामले पर कोई भी रियाक्शन नहीं दिया है। ये रिपोर्ट क्राइंग तक। क्राइंगे टिया कि वो